फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में 32 एम्पियर डीपी एंड 20 एम्पियर स्विच के बारे में बात करने वाले हैं और इसकी वायरिंग भी कैसे की जाती है। ये देखने में बिल्कुल सेम है और यहाँ पर इसके मॉडल की बात कर लें तो बिल्कुल सेम है। ये स्विचिंग ऑन करते समय इस तरह से ये नज़र आता है, ये भी इस तरह से ये नज़र आता है। बाकी ऑफ़ करने पर ये बिल्कुल प्लेन नज़र आता है, जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर। तो बहुत से लोग क्या करते हैं कि सिंपल DP switch, जैसे कि ये सिंपल स्विच है, इसके अंदर सिर्फ दो लाइनें होती है, इसकी वायरिंग तो काफ़ी लोग और सब लोग जानते हैं, इससे कोई भी कंफ्यूज नहीं होता। लेकिन DP switch से क्या इस क्या इसके अंदर ऐसा है जिससे बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि इसके अंदर एक दो तीन चार वायर होते हैं यहाँ पर, और इसके अंदर की बात कर लें तो यहाँ पर एक और दो, सिर्फ दो ही कनेक्शन होते हैं और इसके अंदर चार कनेक्शन होते हैं। तो इन चार कनेक्शन की वजह से लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं और बहुत ही मतलब बहुत सारे इलेक्ट्रिशियन हैं जो इस काम को नहीं कर पाते हैं, फिर दूसरे इलेक्ट्रिशियन को बुलाते हैं, या फिर या फिर अगर DP switch उनसे इंस्टॉल नहीं हो पाता तो वो DP switch की जगह ये ये 20 एम्पियर का ये स्विच लगा देते हैं, फिर भविष्य में जल जाता है और ये एयर कंडीशनर वगैरह के अंदर वर्केबल नहीं होता है। भारी भारी लोड वाली एयर कंडीशनर होती है, उनके अंदर ये वर्किंग नहीं कर पाता और बहुत से इलेक्ट्रिशियन ये स्विच लगा देते हैं। तो इलेक्ट्रिशियन जो है, जो बनना चाहते हैं वो हमारे चैनल पे हैं, मुझे पता है, और वो अगर सीखना चाहते हैं कि DP switch हम लगा सकते हैं या नहीं, कैसे लगा सकते हैं, तो इसके बारे में आप पूरी डिटेल समझिएगा। अगर हम इसकी वायरिंग नहीं जानते और अगर हम इसकी वायरिंग कर देते हैं तो बहुत ज़्यादा शॉर्ट हो सकता है, मतलब लाइन फॉल्ट हो सकती है, एमसीबी ट्रिप कर सकती है, लाइटें वगैरह फॉल्ट हो सकती है। तो इसको बड़ी सावधानी से लगाना पड़ता है। तो पहले मैं आपको सिखाता हूँ कि किस तरीके से DP switch की वायरिंग की जाती है। तो पहले मैं आप लोगों को बताता हूँ कि गलत वायरिंग लोग क्या समझते हैं कि इसके अंदर न्यूट्रल होगा, यानी कि इन दोनों के अंदर न्यूट्रल और फेज़ होगा। तो पहले मैं यहाँ पर कनेक्शन कर देता हूँ, मैं यहाँ पर एक फेज़ कनेक्शन कर देता हूँ, ये वाला, और यहाँ पर मैं एक न्यूट्रल कनेक्शन कर देता हूँ। ये लाइन मैंने इन्वर्टर से जॉइंट की गई है, मेरे यहाँ पर इन्वर्टर कनेक्शन है, तो इन्वर्टर में क्या फॉल्ट वगैरह होगा तो इतना शॉर्ट वगैरह नहीं होगा। तो ये हो गया मेन लाइन। अब यहाँ पर मैं आउटपुट दूंगा इस बल्ब को, ठीक है। अब यहाँ पर मैं इस बल्ब को दूंगा और यहाँ पर इस एलईडी लाइट को भी दूंगा। इस एलईडी लाइट को आप 220 वोल्ट पर चला सकते हैं गाइस। यहाँ पर जैसे कि देख सकते हैं 220 वोल्ट पर ये वर्क करती है। तो मैं यहाँ पर इसको भी लगा दूंगा। अब ये देखिएगा गलत है या सही, ये आप पर डिपेंड करेगा। अभी बहुत से लोग इस तरह से घबरा जाते हैं।
यहाँ पर मैंने कंप्लीट कर लिया है वायरिंग। ये देखिए यहाँ पर मैंने DP switch की वायरिंग कंप्लीट कर ली है और यहाँ पर अब यहाँ पर अब मैं ऑन करने की बारी आएगी। तो मैं इसकी लाइन को चालू करता हूँ। यहाँ पर मैं इसकी लाइन को मैंने कर दिया है ऑन और अभी देखना किस तरीके से क्या होगा, लाइट जलेगी या नहीं। तो यहाँ पर ये शॉर्ट सर्किट हो गया है गाइस, ये शॉर्ट सर्किट हो गया है। तो गाइस आप ये गलत वायरिंग थी, अब मैं सही वायरिंग करके दिखाता हूँ आपको। DP switch के अंदर क्या होता है, न्यूट्रल और फेज़ दोनों वर्क करते हैं। जैसे कि मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ जिससे आपको बहुत ही आसानी से समझ में आएगा। <clears throat> तो यहाँ पर क्या हो रहा है, दोनों शॉर्ट हो रहे हैं और ये भी दोनों शॉर्ट आ रहे हैं। तो शॉर्ट का मतलब हो रहा है कि यहाँ पर आप फेज़ लगाइए, यहाँ पर आप न्यूट्रल लगाइए, ठीक है, या यहाँ पर न्यूट्रल लगाइए, यहाँ पर फेज़ लगाइए, कैसे भी लगा सकते हैं। आपको सॉकेट के अंदर लगाना है, यहाँ पर सीधा करना है, यहाँ पर आपको सीधी वायरिंग करनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये सॉकेट है, सो ये स्विच है, यहाँ पर मैं लगाऊंगा फेज़ कनेक्शन। ओके, यहाँ पर मैं इनपुट फेज़ कनेक्शन यहाँ पर देने वाला हूँ। तो मैंने इसको ओपन किया, यहाँ से मैं इनपुट गाइस इनपुट फेज़ यहाँ से मैं दे रहा हूँ और इसको अच्छे से टाइट कर दे रहा हूँ। ये मैं इनपुट फेज़ कनेक्शन दे दिया है। अब यहाँ पर न्यूट्रल भी देना है क्योंकि DP switch के अंदर न्यूट्रल और फेज़ दोनों लाइनें कट होती है। जब ये ऑफ होता है तो उस वक्त आप हाथ टच करके भी काम कर सकते हैं, कोई ज़रूरत नहीं है आपको मेन लाइन बंद करने की, आप यहाँ से भी बंद करके वर्क कर सकते हैं। तो ये दो आप देख सकते हैं न्यूट्रल और फेज़ जॉइंट हो चुके हैं। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, आउटपुट जॉइंट करना है। तो आउटपुट जॉइंट करने के लिए हमें क्या करना होगा, ये लोड, ये लोड और ये एलईडी लाइट, इसके जो दो वायर आ रहे हैं गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं दो वायर है, ये एलईडी लाइट है इसकी। जब स्विच ऑन होगा इसको आउटपुट साइड में जोड़ना है, जहाँ पर ये आप एसी के वगैरह के कनेक्शन करते हो उसी में आपको इसका कनेक्शन जोड़ना है। ऐसा नहीं है कि आप दूसरे में जोड़ दें, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इन दोनों को जोड़ दिया एलईडी लाइट से और यहाँ पर आप देख सकते हैं आउटपुट साइड में मैं यहाँ पर इन्हें जोड़ रहा हूँ। एक फेज़ कनेक्शन जोड़ देता हूँ, मैंने यहाँ पर एक फेज़ कनेक्शन दे दिया। न्यूट्रल कनेक्शन मैं उस साइड में दे देता हूँ क्योंकि उस साइड में न्यूट्रल है। यहाँ पर मैंने न्यूट्रल भी दे दिया। अब इसे टाइट कर देते हैं।
तो गाइस अब आप समझ रहे होंगे कि यहाँ पर ये दो लाइटें आउटपुट है, ये लोड की है, ये देख सकते हैं, और ये दो लाइनें इनपुट है इन्वर्टर की, ये सॉरी मेन लाइन की, ठीक है। अब मैं यहाँ पर वर्किंग ऑन करता हूँ तो यहाँ पर वर्किंग जो है वो चालू हो चुकी है। अब यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूँ, इसकी स्विच को ऑन करूँगा। ये देखिए गाइस, यहाँ पर स्विच जैसे ही ऑन किया तो यहाँ पर बल्ब ग्लो करने लग गया। मैं जैसे ही ऑफ करता हूँ तो ये ऑफ हो गया। यहाँ पर इसके अंदर एक एलईडी लाइट भी है, वो भी ग्लो करेगी। जैसे ये देख सकते हैं यहाँ पर एलईडी ग्लो कर रही है। तो ये बात है। तो अब मैं यहाँ पर लाइन को अभी ऑफ कर दिया हूँ, तो यहाँ पर आप टेस्टर लगा के देख सकते हैं। मैं यहाँ पर टच, हार्ड टच करके नहीं देख सकता क्योंकि ये यूट्यूब में गाइडलाइन के ख़िलाफ़ हो सकता है। तो मैं टेस्टर लगा के देख सकता हूँ कि बिल्कुल भी यहाँ टेस्टर ग्लो नहीं कर पा रहा, यानी कि इन दोनों में करंट नहीं आएगा गाइस। यहाँ पर इन दोनों में करंट नहीं आएगा और आप अच्छे से एसी वगैरह को वर्क कर सकते हैं। यहाँ पर इसका मतलब ये है कि ये डायरेक्ट न्यूट्रल और फेज़ को आउटपुट दे रहा है। तो गाइस याद रखना है, एक ये रहा, एक ये रहा, इन दोनों में फेज़ न्यूट्रल कनेक्शन करना है मेन लाइन का, और यहाँ पर आउटपुट लोड का कनेक्शन करना है। स्विच बोर्ड बन जाएगा तो कुछ इस तरीके का नज़र आएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से यहाँ पर आउटपुट हो रहा है इस सॉकेट के अंदर और ये एलईडी लाइट है, ठीक है। और यहाँ पर आउटपुट फेज़ कनेक्शन हो रहा है ये सॉकेट के अंदर, ये भी एलईडी लाइट के कनेक्शन है। और यहाँ पर जो इनपुट साइड है ये बेसिकली कुछ ऐसा नज़र आएगा और बाहर से कुछ ऐसा ही नज़र आएगा जब आप DP switch इंस्टॉलेशन करते हैं। ओके, तो चलिए दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कमेंट कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।